आज हम लार्ज नंबर को स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे बदलते हैं ये सीखेंगे। तो ये एक्सपोनेंट में आता है। तो जैसे नंबर है two three five four nine और इसको हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में तो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे आप तो two point three five four nine होगा ये, ठीक है? तो कैसे लिखा जाता है इस रूप में? देखिए स्टैंडर्ड फॉर्म में एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि नॉन ज़ीरो नंबर एक ही डिजिट डेसिमल से पहले होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है? पहली चीज़ जो हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में करनी होती है तो इसी पे सबसे पहला फोकस हमें करना होता है, ठीक है? तो अब जैसे two three five four nine है और अगर उसमें आपको two point three five four nine लिखना है तो इसका मतलब one two three four four digit के बाद आपको डेसिमल लगाना है। एक्चुअली क्या होता है, two three five four nine का मतलब है two three five four nine point zero zero zero, जितने भी आप जीरो लगाना चाहिए, यानी कि डेसिमल यहाँ है, यहाँ से डेसिमल शिफ्ट करके आपको यहाँ लाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, चार जीरो वाले यानी टेन थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए हमने टेन थाउजेंड से डिवाइड किया और अब आपने रैशनल नंबर का रूल सीखा है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शनल नंबर या इक्विवेलेंट रैशनल नंबर, कि जिस नंबर से डिवाइड करते हैं अगर उसी नंबर से मल्टीप्लाई करें, यानी कि जैसे थ्री अपॉन फाइव है तो इंटू टू इंटू टू, तो वो इक्विवेलेंट रैशनल नंबर या इक्विवेलेंट फ्रैक्शनल नंबर मिलता है, है ना। तो नंबर चेंज नहीं होता, वो वही रहता है। आप कैंसिल करोगे तो अगेन टू थ्री जब सिक्स टू फाइव जब टेन, थ्री अपॉन फाइव ही मिलेगा। इसका मतलब नंबर सेम रहा। तो चूंकि हमें इसमें डेसिमल लगाने के लिए टेन थाउजेंड से डिवाइड करना है, इसलिए हम टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई भी करेंगे। दोनों नंबर सेम होने से टेन थाउजेंड टेन थाउजेंड से कैंसिल हो गया, चार जीरो वाला नंबर चार जीरो से कैंसिल, और फिर वापस आपको यही मिल जाएगा। इसका मतलब नंबर में कोई चेंज नहीं आया। तो इतना करने के बाद इस वाले नंबर को आप सॉल्व कर दीजिए। इसे थोड़ी देर के लिए इस टेन थाउजेंड को भूल जाइए, सिर्फ इतना सॉल्व करिए। तो क्या होगा, नीचे चार जीरो है तो ऊपर एक दो तीन चार, चार डिजिट पे डेसिमल लग जाएगा, ठीक है। आपने चार डिजिट पे डेसिमल लगाया और उसके बाद ये है इंटू टेन थाउजेंड, इसको सॉल्व कर दीजिए, इसको एक्सपोनेंट फॉर्म में कन्वर्ट कर दीजिए। एक दो तीन चार, चार जीरो है तो ten to the power four, तो फिर ये स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब अगर आप इसमें एक चीज़ ध्यान दिए, ये तो है कि अगर आप छोटी क्लास में हैं, एट्थ में हैं, तो आप इस तरह से करेंगे, लेकिन अगर आपको डायरेक्ट आंसर लिखना है तब क्या करते हैं, सिर्फ जैसे यहाँ पे है मैंने बताया आपको कि इसके बाद इसका मतलब पॉइंट जीरो है, तो इस डेसिमल को आपको लेफ्ट साइड शिफ्ट करना है, एक दो तीन चार। जब हमें लेफ्ट साइड शिफ्ट करना होता है तो जितने डिजिट हम शिफ्ट करते हैं उतनी की पावर हम लगा देते हैं शिफ्ट करके, तो आंसर आ जाता है two point three four nine into ten to the power four. मान लीजिए एक नंबर है three five four eight into, मतलब ये एक नंबर है और इसको आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो एक डेसिमल कितने डिजिट शिफ्ट करेंगे, एक दो तीन, तीन डिजिट यहाँ से आपने डेसिमल शिफ्ट करना है, तो ये हो जाएगा three point five four eight into ten to the power three, बस हो गया सॉल्व। ठीक है, तो ये आपका हायर क्लास में, क्योंकि वहाँ सॉल्व करके नहीं दिखाना होता है, बट उसके पीछे रीज़न जो होता है वो ये होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट मान लीजिए नंबर है सेवन सिक्सटी एट, इसको सॉल्व करना है तो एक दो दो डिजिट पे आप उसको शिफ्ट करोगे तो ये हो जाएगा seven point six eight into ten to the power two. अब हम दूसरे को सॉल्व करते हैं। मान लीजिए नंबर जैसे ये है zero point zero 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 four five, इसको आपको कन्वर्ट करना है स्टैंडर्ड फॉर्म में। तो इसके लिए आप क्या करोगे, अब आप देखिए आपको मैंने रूल जो बताया उसके हिसाब से नॉन जीरो डिजिट एक डिजिट डेसिमल से पहले होना चाहिए, यानी ये कन्वर्ट अगर होगा तो ये होगा फोर पॉइंट फाइव में कन्वर्ट करना चाहिए इसको। ठीक है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः डिजिट आपको इधर शिफ्ट करना है। तो ऑब्वियसली अगर डेसिमल को मान लीजिए पॉइंट जीरो जीरो फोर है और इसको आपको इधर शिफ्ट करना है तो इंटू वन थाउजेंड करोगे तब ये फोर में बदल जाएगा, क्योंकि इसके आगे तीन जीरो लगा दोगे, फोर इंटू वन थाउजेंड और एक दो तीन, तीन डिजिट डेसिमल, तो ये फोर आ जाता है। ठीक है, तो इसका मतलब है डेसिमल को राइट साइड शिफ्ट करने के लिए हमें मल्टीप्लाई करने की जरूरत होती है। सेम यहाँ हम मल्टीप्लाई करेंगे, तो जब हम यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा zero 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 four five और यहाँ पे आपका पॉइंट लगा था एक दो तीन चार पाँच छः, छः डिजिट आपको इधर शिफ्ट करना है, तो आप छः डिजिट वाले से मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा दो तीन चार पाँच तीन तीन छः, छः जीरो हो गए। ठीक है, अब हमें रूल के हिसाब से वही कि अगर छः जीरो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो छः जीरो से ही आपको नीचे डिवाइड करना पड़ेगा, एक दो तीन चार पाँच छः। ठीक है, अब ये ऊपर वाला तो आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको पहले सॉल्व कर दीजिए, तो ये हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव सॉल्व करके आ गया, और नीचे आपका छः जीरो वाला यानी ten to the power six. अब इसको टेन टू the power से आपको मालूम है कि एक्सपोनेंट का रूल क्या कहते हैं, जब ये ऊपर जाता है तो माइनस में हो जाएगा, तो four point five into ten to the power minus six आ गया। ठीक है, इन अ सिमिलर वे ये क्वेश्चन है आपका zero point zero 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 two three five four nine. अब देखिए यहाँ भी हमें राइट साइड शिफ्ट करना है, तो जब राइट साइड कितने डिजिट शिफ्ट करना है, एक दो तीन चार, तो ऑब्वियसली चार जीरो से मल्टीप्लाई करोगे। अब इसको अगर आपको डायरेक्ट सॉल्व करना है तो आपको पता है आपने ये लिखा, और चूंकि चार जीरो राइट शिफ्ट करना है तो into ten to the power minus four हो जाएगा।
ठीक है। इसी तरीके से ये नंबर में जो मैंने अभी आप बताया, आपको छः डिजिट राइट शो करना तो into ten to the power minus six हो गया। ऐसे आप कोई और नंबर कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए पॉइंट जीरो जीरो सेवन है, इसको आपको कन्वर्ट करना है, या सेवन फाइव है, तो एक दो तीन, तीन डिजिट राइट आप शिफ्ट कर रहे हो तो ये हो जाएगा seven point five into ten to the power minus three. इसका मतलब रूल क्या है, अगर आप राइट शिफ्ट कर रहे हो डेसिमल को तो पावर आपकी माइनस में हो जाएगी, और अगर आप लेफ्ट शिफ्ट कर रहे हो, जैसे ये फोर सेवन फाइव और आपको इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है तो आपने लेफ्ट में शिफ्ट किया तो four point seven five into ten to the power two. Left side shift कर रहे हैं तो पावर पॉजिटिव आएगा और राइट साइड शिफ्ट कर रहे हो तो फिर पावर नेगेटिव आएगा। ये स्टैंडर्ड फॉर्म का रूल है, ठीक है।